की बैठक के लिए राम कथा संग्रहालय पहुँच चुके हैं। जाहिर सी बात है, सांस्कृतिक, आध्यात्मिक, पर्यटन से जुड़े हुए तमाम प्रस्ताव आज की इस कैबिनेट की बैठक में रखे जाएँगे।
बिल्कुल, तो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। रामकथा पार्क पहुँच चुके हैं, यहीं पर कैबिनेट की बैठक होनी है योगी मंत्रिमंडल की। योगी मंत्रिमंडल की बैठक काफी अहम हो जाती है। रामलला विराजमान के नजदीक आ रहे हैं दिन उनको विराजमान करने के, और इसको लेकर ये बैठक काफी अहम। पर्यटन के लिहाज से कई प्रस्ताव पर मुहर लग सकती है। अयोध्या के विकास को लेकर आज इस कैबिनेट में बहुत सारे ऐसे प्रस्ताव हैं जो पास हो सकते हैं। संकेत वहाँ से जुड़े हुए संकेत हमने देखा अयोध्या में पहुंचकर योगी अपने मंत्रिमंडल के साथ पहले हनुमानगढ़ी पहुँचे, जो कि कहते हैं कि बिना रामलला के दर्शन से पहले आपको हनुमानगढ़ी पहुँचना है, इसलिए सबसे पहले हनुमान जी के दर्शन, फिर राम जी के दर्शन, और अब कैबिनेट की शुरुआत। किस काफी महत्वपूर्ण हो जाता है ये जो कैबिनेट की बैठक आज होने वाली है। किन किन प्रस्ताव पर अयोध्या और साथ ही साथ अयोध्या के विकास को लेकर आज मोहर लग सकती है?
9 नवंबर की ये तारीख एक बार फिर अयोध्या के इतिहास में काफी अहम मायने रखेगी। दरअसल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की कैबिनेट की बैठक रामकथा संग्रहालय में कुछ देर में ही शुरू होने वाली है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुँच चुके हैं, उनके साथ में उनके मंत्रिमंडल के सदस्य बसों से यहाँ पर पहुँचे और उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसी रामकथा संग्रहालय में पहुंचकर यहाँ पर अभिवादन किया। अपने तमाम जो मंत्रिमंडल के सहयोगियों के साथ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पर कुछ पल के लिए रुके और उसके बाद रामकथा संग्रहालय में दाखिल हो चुके हैं और उनके साथ में उनके मंत्रिमंडल के सभी सदस्य मौजूद हैं। योगी कैबिनेट के जो कैबिनेट मंत्री हैं वो इस कार्य इसमें मौजूद हैं। जाहिर सी बात है ये कैबिनेट की बैठक काफी अहम है अयोध्या के लिए, उत्तर प्रदेश के लिए। रामनगरी अयोध्या में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कैबिनेट की बैठक को संबोधित करेंगे। जाहिर सी बात है इस कैबिनेट की बैठक में उत्तर प्रदेश और अयोध्या के विकास से जुड़े हुए तमाम एजेंडे रखे गए हैं। दो दर्जन से ज्यादा प्रस्ताव, इन दो दर्जन से ज्यादा प्रस्तावों में जो सबसे अहम प्रस्ताव है वो है अयोध्या के तमाम विकास से जुड़े हुए प्रस्ताव। ये आज इस कैबिनेट की बैठक में पास होंगे। यानी कि अयोध्या रामनगरी में इस कैबिनेट की बैठक को आयोजित करके यहीं से अयोध्या के विकास की रूपरेखा तय की जाएगी। हालाँकि पैंतीस हजार करोड़ से ज्यादा से काम अयोध्या में चल रहे हैं, यानी कि विकास योजनाएँ चल रही हैं। उत्तर प्रदेश के विकास से जुड़े हुए तमाम प्रस्ताव इस कैबिनेट की बैठक में रखे जा रहे हैं। और बड़ी खबर आपको बता दें, कैबिनेट की बैठक शुरू हो गई है। उस बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हो रही है और इस कैबिनेट की बैठक में एक दो दर्जन से ज्यादा प्रस्ताव हैं। उसमें जो अंतर अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन का प्रस्ताव है वो रखा जा रहा है और उम्मीद यह है प्रस्ताव पास हो सकता है। इसके अलावा तमाम जो चाहे वो प्रांतीय मेले, मकर संक्रांति और समेत तमाम जो प्रांतीय मेले हैं उनको लेकर अनुदान की राशि 25 से 50 लाख करने का, यानी कि एक आध्यात्मिक माहौल बनाने की पहल की जाएगी और इस कैबिनेट की बैठक में दो दर्जन से ज्यादा प्रस्ताव रखे जाएंगे। सभी कैबिनेट के मंत्री इस बैठक में हैं। कैबिनेट की बैठक शुरू हो चुकी है। कुछ देर बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रामकथा पार्क पहुंचेंगे और वहां पर कैबिनेट के प्रस्तावों के संबंधी ब्रीफिंग भी करेंगे।
बिल्कुल, तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरह से आज जब अयोध्या पहुंचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपनी कैबिनेट के साथ, तो सबसे पहले पहुंचने के बाद वो हनुमानगढ़ी पहुंचे, जहां पर दर्शन पूजन किया। उनकी पूरी कैबिनेट उनके साथ मौजूद थी। फिर रामलला के दर्शन करने के लिए पहुंचे, रामलला से आशीर्वाद लिया और अब रामकथा पार्क में पहुंच गई है। पूरा कैबिनेट इस वक्त रामकथा पार्क में है। कैबिनेट की बैठक शुरू हो गई है। अयोध्या के विकास की बात की जाए तो सिर्फ bjp या फिर bjp की सरकार का सिर्फ ये एक मकसद नहीं था कि वहां पर सिर्फ रामलला की प्राण प्रतिष्ठा करनी है और भव्य मंदिर बनाना है, बल्कि अयोध्या के विकास का भी सपना जो सरकार ने देखा था उस सपने को भी साकार करने की दिशा में आगे बढ़ने का काम इस वक्त योगी सरकार की तरफ से हो रहा है। मंत्रिमंडल की बैठक शुरू हो गई है। बताया ये जा रहा है कि विकास को लेकर अयोध्या के कई प्रस्ताव आज यहां से पास हो सकते हैं और साथ ही साथ एक अध्यात्म नगरी बनाने की तैयारी योगी आदित्यनाथ की है, उसको भी किस तरह से आगे बढ़ाना है वो उन सारी बातों का भी आज यहां पर जिक्र होने वाला है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है, तैयारी भव्य है। कहते हैं कि bjp के लिए।